नमस्कार बच्चों, आप देख रहे हैं Mathematics Gyan. टॉपिक आपके सामने बोर्ड पर लिखा हुआ है, वर्धमान तथा ह्रासमान फलन। आप किसी भी बोर्ड के स्टूडेंट हो, मीन्स आप यूपी बोर्ड के हों, jharkhand board के हों, राजस्थान बोर्ड के हों, bihar board के हों या उत्तराखंड बोर्ड के हों, किसी भी बोर्ड के अगर स्टूडेंट हैं और ये टॉपिक आपके कोर्स में है तो इससे बोर्ड एग्जाम में कम से कम एक क्वेश्चन चार नंबर का जरूर पूछा जाता है। अगर आप वो चार नंबर पाना चाहते हैं तो आपको ये वीडियो पूरी देखनी पड़ेगी। मेरा दावा है, मैं ऐसे ढंग से इस टॉपिक को सिखा दूंगा कि आज के बाद आप कभी इस टॉपिक का कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए गड़बड़ नहीं करोगे और ना ही कभी इस टॉपिक को भूलोगे। तो टाइम बिना वेस्ट किए हुए सीधे हम आपको कॉन्सेप्ट पे लेके चलते हैं। मान लीजिए आपको कोई एक फलन दे दिया जाए, यानी फंक्शन दे दिया जाए f x is equal to x square. आप सभी लोगों ने छोटे क्लास से ग्राफ बनाना सीखा है। तो सबसे पहले ये जो हमने फंक्शन लिख रखा है f x is equal to x square, इसका अगर मैं ग्राफ बनाना चाहूं तो ग्राफ बनाने के लिए मुझे इसके लिए कुछ पॉइंट्स की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि बिना पॉइंट के ग्राफ नहीं बनाया जा सकता। पॉइंट में मुझे x चाहिए और fx का मान चाहिए। अगर मैं x का मान माइनस टू लेता हूं तो fx का मान इसमें x की जगह माइनस टू रखने पर फोर आता है। अगर मैं x का मान माइनस वन लेता हूं तो इसमें मान रखने पे वन आएगा। अगर मैं x का मान जीरो लेता हूं तो इसमें मान रखने पे जीरो आएगा। अगर मैं x का मान वन लेता हूं तो इसमें मान रखने पे वन आएगा। और अगर मैं x का मान टू लेता हूं तो इसमें मान रखने पर फोर आएगा। अब इन पॉइंट से अगर मैं ग्राफ बनाना चाहूं तो ग्राफ बनाने के लिए आपको पता है, कक्षा नौ से सीख के आए हो, ये वाला x अक्ष होता है, उधर x और इधर x डैश, इधर पॉजिटिव और इधर निगेटिव, ये y एक्सिस है, ऊपर y और नीचे y डैश, ऊपर पॉजिटिव होता है और नीचे निगेटिव होता है, और ये मूल बिंदु यानी कि ओरिजिन है। यक्स अक्ष पर वन वन सेंटीमीटर पे ऐसे पॉइंट लगे होते हैं। ये बिल्कुल वास्तविक ग्राफ नहीं है, लेकिन मैं एक अनुमान से पॉइंट लगा देता हूं। इन पॉइंट पे वन टू थ्री फोर फाइव और इन पॉइंट पे minus one minus two minus three minus four, ऐसे ऊपर भी पॉइंट बने होते हैं। इन पॉइंट के साथ भी वही है, वन टू थ्री फोर, और जो नीचे पॉइंट बने होते हैं इन पे माइनस वन और माइनस टू, यानी minus one minus two माइनस थ्री, माइनस फोर और माइनस फाइव, इस तरीके से पॉइंट बने होते हैं। अगर मैं इस ग्राफ को बनाऊं यानी x पर माइनस टू और y पर फोर लेता हूं तो x पे माइनस टू और y पे फोर, यानी कुछ इस जगह पे पॉइंट आएगा माइनस टू कॉमा फोर। दूसरा पॉइंट है माइनस वन पे वन, तो x पे माइनस वन और y पे वन, ये पॉइंट कुछ इस जगह पे आएगा माइनस वन और वन। और तीसरा पॉइंट जीरो जीरो, यानी कि ये मूल बिंदु खुद है। चौथा पॉइंट फिर से वन और वन पे, ये पॉइंट है वन कॉमा वन। और पांचवा पॉइंट दो से चार पे, ये कुछ ये वाला पॉइंट है दो से चार पे। अब इन पॉइंट्स को अगर मिला करके ग्राफ बनाया जाए तो ये ग्राफ कुछ इस तरीके से बन रहा है, ये ध्यान से देखिएगा इस तरीके से। वैसे आपको पता भी होगा क्लास इलेवेंथ में आपने पढ़ रखा है कि जो एक्स स्क्वायर यानी द्विघात समीकरण होते हैं इनका ग्राफ हमेशा पैराबोला में बनता है। तो अब इस ग्राफ का एनालिसिस हमको करना है, इसको ध्यान से देखना है। क्या देखना है, जब मैंने यहां से ग्राफ को बनाना शुरू किया तो हुआ क्या, यहां से ये ग्राफ धीरे धीरे करके नीचे आना शुरू हुआ है और ये यहां तक नीचे आया है। इसके बाद इस जगह से ये ग्राफ धीरे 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 ऊपर उठने लगा है और फिर यहां तक ऊपर उठता है, उठकर चला गया। आप लोग अगर इस ग्राफ को ध्यान से देखोगे तो आप लोग खुद देखोगे कि ये ग्राफ इस जगह से स्टार्ट हुआ है। अब इस जगह से जैसे जैसे मैं एक्स एक्सिस पर आगे बढ़ रहा हूं तो एक्स एक्सिस पे आगे बढ़ने पे हो क्या रहा है कि इस जगह से ये ग्राफ नीचे आ, आना शुरू हो जाता है और ये कहां तक, इस मूल बिंदु जीरो जीरो तक नीचे आ रहा है। तो क्या मैं इस बात को ऐसे बोल सकता हूं कि माइनस दो से जीरो तक आगे बढ़ने पर आपका ग्राफ घट रहा है। घट रहने का मतलब ह्रास हो रहा है, यानी कि माइनस दो से यानी इस जगह से लेकर के इस जगह तक आपका ये फलन जो है ये ह्रासमान है। ठीक इसी तरीके से जब मैं जीरो से दो तक आगे बढ़ रहा हूं तो जरा देखिए जैसे जैसे x के मान आगे बढ़ रहे हैं वैसे वैसे ये फलन ऊपर की तरफ को बढ़ने लगता है। तो मैं इस बात को बोल सकता हूं कि जैसे जैसे मैं जीरो से आगे की तरफ को बढ़ता हूं x अक्ष पर, वैसे वैसे फलन बढ़ रहा है। बढ़ने का मतलब कि वर्धमान हो रहा है। तो यानी इस कंडीशन को अगर मैं एक में मिला करके देखूं तो मैं यही कह सकता हूं कि जब एक्स एक्सिस पे मान बढ़ने का मतलब कि जैसे जैसे x में वृद्धि होती है वैसे वैसे अगर फलन के मान में कमी होने लगे तो ऐसे फलनों को ह्रासमान फलन और x का मान बढ़ने पे फलन के मान में वृद्धि होने पर वर्धमान फलन कहे जाते हैं। आप इस पॉइंट टेबल से भी देख सकते हो, जैसे जैसे x का मान बढ़ रहा है, माइनस टू से माइनस वन हुआ, फिर जीरो हुआ, उसी तरीके से एफ एक्स का मान देखो घटना शुरू हो गया, चार से वन आया, फिर जीरो हो गया। लेकिन जीरो के बाद जैसे जैसे x का मान बढ़ा वैसे वैसे फलन का मान भी बढ़ा, तो इसका मतलब इस तरफ यानी इसके उधर ये फलन वर्धमान है और उसके इधर ये फलन ह्रासमान है। तो वर्धमान या ह्रासमान निकालने के दो तरीके होते हैं। एक आपका ये कॉन्सेप्ट यानी कि बिना डिफरेंशिएशन, बिना अवकलन के किए हुए, और दूसरा कॉन्सेप्ट है अवकलन के द्वारा। तो जब मैं बिना अवकलन के वर्धमान या ह्रासमान निकालूंगा तो मेरे पास कुछ कंडीशन आएंगी। क्या कंडीशन आएंगी? तो पहली कंडीशन है कि खुले अंतराल यानी कि ओपन इंटरवल, खुले अंतराल में परिभाषित फलन, परिभाषित फलन वर्धमान कहलाता है यदि x का मान बढ़ रहा हो, मतलब x1 से x2 बड़ा हो, तो क्या हो कि फंक्शन यानी फलन का मान भी बढ़ने लगे, यानी f में x1 डालने पे जो मान आए वो छोटा हो और x2 डालने पे जो मान आए वो बड़ा हो। तो ऐसी स्थिति में जब फलन की वैल्यू आएगी तो उसको वर्धमान फलन बोला जाएगा। दूसरी कंडीशन में कि खुले अंतराल में परिभाषित फलन ह्रासमान कहलाता है यदि x1 छोटा हो x2 से, यानी कि x1 के मान में x के मान में परिवर्तन हो रहा हो लेकिन फलन का मान उल्टा हो जाए। परिवर्तन का मतलब बढ़ने के बजाय घटने लगे, यानी x का मान बढ़ने से अगर फलन का मान बढ़े तो वह वर्धमान होता है, लेकिन x का मान बढ़ने के बावजूद अगर फलन का मान घटने लगे, जैसे इस ग्राफ में इस डायरेक्शन में हो रहा है, तो ऐसी कंडीशन में फलन को ह्रासमान फलन कहते हैं। ये चीजें अभी जब मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगा तो आपको ये बहुत आसान लगेंगी, क्योंकि अगर आपने कॉन्सेप्ट अच्छे से जान लिया तो क्वेश्चन लगाना बहुत आसान हो जाता है। अब जरा एक चीज और सोच करके देखिए कि जब मैं ग्राफ बनाऊंगा तो क्या जरूरी है कि सारे ग्राफ इसी तरीके के बनेंगे? अलग अलग फंक्शन के ग्राफ अलग अलग कंडीशन में बनते हैं। जरा देखिए, कुछ ग्राफ मैं बना रहा हूं कि आपके ग्राफ कितनी स्थितियों में बन सकते हैं। पॉसिबल है कि जब आप ग्राफ बनाइए तो इसका जो भी ग्राफ बने यानी जो फलन बने वो हमेशा बढ़ता रहे, और यह भी पॉसिबल है कि ग्राफ बनाने पर फलन बढ़े तो लेकिन रुक रुक कर बढ़े, इस तरीके से बढ़े जरूर पर कुछ जगहों पे जाके रुक जाए, फिर बढ़ने लगे, फिर रुक जाए, फिर बढ़ने लगे। ऐसा भी हो सकता है कि ग्राफ बनाने पर फलन बढ़ने के बजाय ऐसे घटता रहे, और ऐसा भी पॉसिबल है कि ग्राफ बनाने पर फलन घटे तो लेकिन रुक रुक के घटे, और ऐसा भी पॉसिबल है कि फलन बढ़े और घटे दोनों इस तरीके से। तो ये कुल पांच तरीके के ग्राफ संभव हैं। इसमें जब कोई फलन लगातार बढ़ता रहता है, कोई रोक टोक नहीं होती, तो ऐसी कंडीशन को हम लोग बोलते हैं निरंतर वर्धमान या लगातार वर्धमान। इस कंडीशन में होता क्या है कि जैसे जैसे x के मान में परिवर्तन आता है यानी कि x बढ़ता है, वैसे वैसे फलन का मान भी बढ़ता चला जाता है। तो इस कंडीशन को निरंतर वर्धमान बोलते हैं। अभी मैंने आपको लिख के दिखाया था। जब फलन रुक रुक के बढ़ता है तो इसको सिर्फ वर्धमान बोला जाता है, इसको हम निरंतर नहीं बोल सकते क्योंकि ये कुछ देर तो बढ़ा है बट कुछ देर रुका भी है, यानी कांस्टेंट रहा है। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि x1 यानी x में तो परिवर्तन होगा लेकिन जो फलन का मान है वो परिवर्तित होने के साथ बराबर भी हो सकता है, यानी कि रुक भी सकता है या कह लो कांस्टेंट भी हो सकता है। तो निरंतर वर्धमान और वर्धमान में सिर्फ इस इनइक्वालिटी यानी कि असमिका के चिन्ह का फर्क है। निरंतर वर्धमान में असमिका में हमेशा ये छोटे का चिन्ह लगता है और वर्धमान में असमिका में छोटे के साथ साथ बराबर का भी चिन्ह लगता है। जब कोई फलन लगातार घटता है तो इस कंडीशन को बोला जाता है निरंतर ह्रासमान, यानी ये लगातार घट रहा है। और निरंतर ह्रासमान के साथ भी वही कंडीशन है कि x के मान में परिवर्तन होगा, यानी x तो बढ़ेगा लेकिन फलन का मान उल्टा हो जाएगा, यानी कि फलन जो है ये बढ़ने के बजाय घटने लगेगा, यानी इस असमिका का चिन्ह छोटे के बजाय बड़ा हो जाएगा। तो ऐसी कंडीशन में जो फलन होगा वो निरंतर ह्रासमान कहलाएगा। लेकिन अगर वो फलन रुक रुक के बढ़ रहा है तो हम इसको निरंतर ह्रासमान के बजाय सिर्फ ह्रासमान फलन बोलते हैं। और जैसे वर्धमान में और निरंतर वर्धमान में फर्क है, उसी तरीके से निरंतर ह्रासमान और ह्रासमान में भी फर्क रहेगा।
यहां पे क्या होगा कि जैसे जैसे x का मान परिवर्तित होगा लेकिन फलन के मान में परिवर्तन तो होगा, लेकिन वो इक्वल भी हो सकता है। तो ऐसे फलनों को ह्रासमान बोल सकते हैं। जब इस तरीके के फलन आते हैं जिनमें बढ़ा भी हो घटा भी हो, जैसे यहां से यहां तक बढ़ा, फिर यहां से यहां तक घटा, फिर बढ़ा, फिर घटा, तो जब बहुत बार बढ़ना या घटना होता है तब ऐसे फलनों को हम ना तो ह्रासमान बोलते हैं और ना ही वर्धमान बोलते हैं। ये आपका फलन ना तो वर्धमान है और ना ही ह्रासमान है। तो क्या है, इसकी बात हम लोग आगे करेंगे जब उच्चिष्ट और निम्निष्ठ यानी मैक्सिमम और मिनिमम पढ़ेंगे। यहां पे इस चैप्टर में हम लोगों को सिर्फ निरंतर वर्धमान, वर्धमान, निरंतर ह्रासमान और ह्रासमान, इन चार वैरायटी के फलनों की बात करनी है। तो ये एक कॉन्सेप्ट मैंने आपको बता दिया। जब मैं इस काम को बिना डिफरेंशिएशन के, यानी ये काम करने के लिए मैं इसमें कहीं पर भी डिफरेंशिएशन का उपयोग नहीं करूंगा, लेकिन ये सारा का सारा काम डिफरेंशिएशन की सहायता से भी हो सकता है। हम उस कॉन्सेप्ट को भी देख लेते हैं। डिफरेंशिएशन का फंडा क्या है, मैं मान लेता हूं, माना फलन एफ एक्स किसी closed interval a comma b में संतत तथा open interval a comma b में अवकलनीय है, तब प्रत्येक x belongs to a comma b के लिए चार कंडीशन बनेंगी। पहली कंडीशन, यदि f dash x, f dash x का मतलब दिए गए फलन का अवकलन करने पर उसका अवकलन अगर जीरो से बड़ा है तब एफ एक्स अंतराल ए कॉमा बी में निरंतर वर्धमान है। मतलब कि अवकलन का मान जीरो से बड़ा होना चाहिए। सेम इसी तरीके से ऐसा भी हो सकता है कि यदि एफ डैश एक्स का मान बड़ा के बजाय बराबर भी हो जाए तब आपका जो ये फलन है एफ एक्स, ये अंतराल ए कॉमा बी में सिर्फ वर्धमान होगा।
ठीक इसी तरीके से अगर एफ डैश एक्स का मान जीरो से छोटा हो जाए तब आपका जो फलन है वो इसी खुले अंतराल में यानी कि ए कॉमा बी में निरंतर ह्रासमान होगा। और चौथी कंडीशन होती है कि यदि आपका फलन छोटे के बजाय बराबर भी हो जाए तब एफ एक्स जो है ये अंतराल ए कॉमा बी में सिर्फ ह्रासमान होगा। यानी कि ये चारों कंडीशन बिना अवकलन के भी हो सकती हैं और अवकलन से भी हो सकती। अवकलन की सहायता से तो हम किसी भी फंक्शन को कर सकते हैं, लेकिन बिना अवकलन के सिर्फ उन्हीं फंक्शन को किया जा सकता है जिनमें छोटा या बड़ा बताना संभव हो। जिन फंक्शन में छोटा या बड़ा बताना संभव नहीं होगा उनको हम बिना अवकलन के नहीं कर पाएंगे। कुछ एग्जाम्पल मैं आपको करके दिखाऊंगा, आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। तो अगर आप अच्छे से समझना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और आपसे रिक्वेस्ट यही है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए, क्योंकि आपके शेयर करने से ही हमें प्रोत्साहन मिलता है। जैसे जैसे वीडियो फैलती है वैसे वैसे हमें अच्छा लगता है और हम आपके लिए नई नई चीजें लाने की कोशिश करते रहेंगे। ये आपके सामने एक एग्जाम्पल लिखा हुआ है कि दिखाइए कि आर यानी रियल नंबर पर कोई फलन एफ एक्स बराबर तीन एक्स प्लस पांच द्वारा दिया गया है, ये निरंतर वर्धमान है। तो बिना डिफरेंशिएशन के अगर हमें लगाना है तो हमारा काम क्या है, हम सीधे मान लेंगे। माना कोई दो संख्याएं, कोई दो संख्याएं x1 तथा x2 R में इस प्रकार हैं कि x1 छोटा है x2 के। अब x1 छोटा है x2 का मतलब x के मान में परिवर्तन हो रहा है, यानी x का मान बढ़ रहा है। बट मुझे तीन एक्स वन लेना है तो इसको दोनों तरफ तीन करने के लिए मुझे तीन से गुणा कर देना पड़ेगा, तो ये बन जाएगा तीन एक्स वन छोटा हो जाएगा तीन एक्स टू के।
प्लस पांच है, मतलब मुझे दोनों तरफ पांच जोड़ना है, तो अगर मैं इसमें दोनों तरफ पांच जोड़ दूं तो ये three x one plus five हो जाएगा और इधर आ जाएगा three x two plus five. अब इस फंक्शन को गौर करिए, यही तो लिखा है, बस x में अगर x1 डाल दिया जाए तो ये आ जाएगा, मतलब इसकी जगह पे मैं f x one लिख सकता हूं। और यहां पर गौर करिए, ये भी वही लिखा है, तो इसकी जगह पे मैं x2 लिख सकता हूं। इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे जैसे x के मान में परिवर्तन हुआ, यानी जैसे जैसे x का मान बढ़ा, उसी तरीके से फलन का भी मान बढ़ गया। इसका मतलब मैं लिख दूंगा, अतः दिया गया फलन यानी कि fx निरंतर वर्धमान है, निरंतर वर्धमान है। और यही हमको सिद्ध करना था कि यह फलन निरंतर वर्धमान है। ये तो हो गया बिना अवकलन के, लेकिन इस काम को हम अवकलन की सहायता से भी कर सकते हैं। कैसे, मैं उसको भी करके दिखा देता हूं। अगर मुझे इसी काम को अवकलन के सहायता से करना हो तो जरा देखिए, आपको दिया गया है कि fx बराबर है थ्री एक्स प्लस फाइव और यहां पे जो ये x belong कर रहा है वो रियल नंबर को कर रहा है, मतलब ये x जो है इस रियल नंबर से, यानी इसका डोमेन जो है रियल नंबर में कहीं से होगा। अब मैं इसका डिफरेंशिएशन कर दूं तो differentiate with respect to x, तो जब डिफरेंशिएशन करोगे तो ये f डैश एक्स, x का डिफरेंशिएशन वन होता है तो ये केवल तीन बचेगा और पांच एक कांस्टेंट नंबर है, नंबर का डिफरेंशिएशन जीरो हो जाता है। तो आपने यहां पे क्या देखा, ये तीन जो है वो जीरो से बड़ा होगा। इसका मतलब मैं लिख सकता हूं कि एफ डैश एक्स बड़ा है जीरो से। और मैंने आपको क्या सिखाया कि किसी अंतराल में, यहां पे अंतराल जो है वो रियल नंबर यानी माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट तक है, तो इस अंतराल में आपका दिया गया फंक्शन जीरो से बड़ा है, इसका मतलब ये निरंतर वर्धमान हुआ। तो मैं लिख दूंगा अतः फलन एफ एक्स निरंतर वर्धमान है। तो हमारे पास ये दोनों ऑप्शन हैं, बिना डिफरेंशिएशन के और डिफरेंशिएशन के साथ। ये आप पर डिपेंड करता है कि कौन सा ऑप्शन आपको चुनना है। कई बार क्वेश्चन में लिख के आ जाता है कि आप बिना डिफरेंशिएशन के इसको दिखाइए कि ये वर्धमान है ह्रासमान, तो आप इस तरीके से कर सकते हो। मैं एक ह्रासमान फलन भी दिखा देता हूं। हमारे पास एक क्वेश्चन है, दिखाइए कि r पर एफ एक्स बराबर माइनस दो एक्स प्लस तीन द्वारा प्रदत्त फलन निरंतर ह्रासमान है, मतलब ये लगातार घट रहा है। तो तरीका वही है, पहले मैं बिना डिफरेंशिएशन के आपको दिखा देता हूं कि माना कोई दो संख्याएं कोई दो संख्याएं x1 तथा x2 इस प्रकार हैं कि x1 छोटी है x2 से, इसका मतलब x के मान में परिवर्तन हो रहा है, लेकिन हमको तो माइनस टू एक्स लेना है, तो मैं दोनों साइड में माइनस टू से गुणा कर देता हूं। तो इनइक्वालिटी, बट यहां पे ये असमिका है और असमिका की खासियत होती है कि अगर उसको ऋणात्मक चिन्ह के साथ गुणा किया जाए तो असमिका का चिन्ह बदल जाता है। तो जब इसको मैं माइनस दो से गुणा करूंगा तो ये माइनस दो एक्स वन होगा, लेकिन ये चिन्ह बदल करके इस तरीके से हो जाएगा। तो इधर आ जाएगा माइनस का दो एक्स टू, साथ में प्लस तीन है तो दोनों तरफ तीन जोड़ दीजिए, तो माइनस दो एक्स वन प्लस तीन बड़ा हो जाएगा माइनस दो एक्स टू और प्लस तीन के। अब इस फंक्शन को देखो, अगर x की जगह एक्स वन डाल दें तो इसका मतलब ये एफ एक्स वन बड़ा है एफ एक्स टू से। तो आप यहां पे क्या देख रहे हो कि जैसे जैसे x बढ़ रहा है वैसे वैसे फंक्शन घट रहा है। तो मैं लिखूंगा अतः फलन एफ एक्स निरंतर ह्रासमान है, निरंतर ह्रासमान फलन है, और यही आपको सिद्ध करना था। लेकिन अगर अवकलन का उपयोग करके करना हो तो जब इसका अवकलन करोगे तो माइनस टू आएगा और माइनस टू जीरो से छोटा होता है। और मैंने आपको क्या बताया कि अगर कोई फलन जीरो से छोटा है तो फिर वो निरंतर ह्रासमान होगा। ये हमारे सामने एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, ज्ञात कीजिए कि आर पर दिया गया फलन वर्धमान है या ह्रासमान। हमको यहां यह नहीं पता, ना इसने बताया है कि आपको किस कंडीशन में, यह आपको बताना है। आप जरा इस फंक्शन को देखिए, इस फंक्शन में अगर मुझे सिर्फ x1 की बात होती तो मैं x1 और x2 का तो रिलेशन बता सकता हूं, लेकिन इतने लंबे फंक्शन का रिलेशन बताना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो ऐसी कंडीशन में हमेशा डिफरेंशिएशन सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है, यानी डिफरेंशिएशन का उपयोग करके ऐसे फलनों को आसानी से बताया जा सकता है। आपको दिया गया है कि एफ एक्स बराबर x cube minus three x square plus four x plus one, और ये x आपका रियल नंबर, इसका डिफरेंशिएशन कर देते हैं, differentiate with respect to x, क्या मिलेगा आपको देखिए, f dash x is equal to एक्स क्यूब का डिफरेंशिएशन होगा three x square minus three two जा सिक्स एक्स और प्लस फोर, ये डिफरेंशिएशन मिला। अब मुझे बताना है कि ये जीरो से बड़ा है या छोटा, क्योंकि ये अगर जीरो से बड़ा है तो वर्धमान हो जाएगा और जीरो से छोटा है तो ह्रासमान हो जाएगा। अब क्या मैं इसको देख करके थोड़ी बता सकता हूं कि ये वर्धमान है या ह्रासमान। तो ऐसी कंडीशन में चूंकि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया तो इसको मैं परफेक्ट स्क्वायर में बदल देता हूं। परफेक्ट स्क्वायर में कैसे बदला जाएगा, ये तीन इसमें से ले लीजिए कॉमन, तो ये बनेगा x square minus two x और प्लस फोर बाई थ्री। वैसे सबसे आसान तरीका होता है परफेक्ट स्क्वायर बनाने का, जो पहला नंबर हो उसको लिख लीजिए, यहां पे जो साइन हो उसको लिख दीजिए और x के आगे जो भी नंबर हो उसका आधा लिख दीजिए और इसके ऊपर स्क्वायर लगा दीजिए, फिर माइनस कर दीजिए जो नंबर यहां पे लिखा हो उसका स्क्वायर। बस ये परफेक्ट स्क्वायर बनके तैयार हो जाता है और लास्ट वाला नंबर फिर से उतार दीजिए। तो ये आपके पास बचेगा तीन एक्स माइनस वन का स्क्वायर और चार बटे तीन में से एक का स्क्वायर एक होता है, तो जब घटेगा तो तीन कम तीन में से चार निकल गया, एक बटा तीन। ब्रैकेट को खोलिए तो तीन एक्स माइनस वन का स्क्वायर और तीन से ये गुणा होकर के बचेगा वन। अब जरा सोचिए, इस मान पे स्क्वायर लगा है, मतलब क्या हुआ कि ये वाली वैल्यू हमेशा जीरो से बड़ी होगी, क्योंकि जिस नंबर पे स्क्वायर लगा होता है वो कभी निगेटिव हो नहीं सकता। तो जब ये धनात्मक होगा तो ये जीरो से बड़ा होगा, और जीरो से बड़े के साथ जब मैं उसमें वन और जोड़ दूंगा तो सीधी सी बात है कि वो जीरो से बड़ा ही रहेगा। तो मैं बोल सकता हूं कि अब ये जीरो से बड़ा है। तो फाइनली लिखा जा सकता है कि एफ डैश एक्स बड़ा है जीरो के। तो जब कोई फलन जीरो से बड़ा होता है तब वो निरंतर वर्धमान हो जाता है। तो मैं लिख दूंगा अतः एफ एक्स एक निरंतर वर्धमान फलन है, और यही आपका आंसर हो गया। कुछ क्वेश्चन ऐसे भी आते हैं जिसमें आपसे इंटरवल यानी अंतराल पूछा जाता है कि वह अंतराल ज्ञात करो जिसमें दिया गया फलन निरंतर वर्धमान या ह्रासमान है। यूपी बोर्ड में अंतराल ज्ञात करने वाले जो क्वेश्चन हैं वो पांच नंबर के पूछे जाते हैं, सीबीएसई बोर्ड में चार नंबर के पूछे जाते हैं और अदर बोर्ड में भी आप अपना सिलेबस देख लीजिएगा, उसके हिसाब से इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जरूर जाते हैं। तो हम ऐसे क्वेश्चन भी देख लेते हैं जिसमें आपको अंतराल पता करना हो। हमारे सामने क्वेश्चन लिखा है, इस तरीके से जब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो पांच नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। क्वेश्चन क्या है, आपको फलन दिया है, आपको अंतराल बताना है कि इसका ये वाला फलन कब निरंतर वर्धमान होगा और कब निरंतर ह्रासमान होगा। वैसे अलग-अलग किताबों में इस तरीके के क्वेश्चन लगाने के अलग-अलग तरीके बताए गए हैं, पर मेरे तरीके से आप चलोगे तो क्वेश्चन कितना भी बड़ा हो आसानी से आप लगा लोगे। सबसे पहला काम है, आप दिए गए फंक्शन को उसके डोमेन के साथ लिख दीजिए। तो फंक्शन है x square minus four x और प्लस सिक्स, और इसका जो डोमेन है वो है रियल नंबर, क्योंकि ये बहुपद है यानी पॉलिनोमियल है, और पॉलिनोमियल रियल नंबर, उसका पॉलिनोमियल का जो डोमेन होता है वो रियल नंबर होता है, क्योंकि किसी भी नंबर के लिए ये फलन परिभाषित होता है। इसका डिफरेंशिएशन कर दीजिए, यानी अवकलन करेंगे, differentiate with respect to x. तो अवकलन करने पे आएगा एफ डैश एक्स बराबर ये हो गया टू एक्स माइनस चार। अवकलन करने के बाद इस अवकलन को जीरो के बराबर रख दीजिए। तो जब हम इसको जीरो के बराबर रखेंगे तो ये टू एक्स माइनस फोर जो है ये जीरो के बराबर हो जाएगा, और इसको हल करके x का मान निकाल लो तो चार बटे दो यानी कि दो। इसका मतलब ये हुआ कि ये फलन जो है, यानी ये जो फलन है वो x अक्ष पे जहां पे भी टू आया होगा वहां से कटेगा। अब इसके लिए अगर मैं नंबर लाइन पे ग्राफ बनाऊं तो नंबर लाइन इस तरीके से होती है, इधर माइनस इनफाइनाइट होता है और इधर प्लस इनफाइनाइट होता है, और ये x बराबर दो जो है वो इसी के बीच में कहीं पे आ जाएगा। अब मुझे पता करना है कि इस दो के पहले ये वर्धमान है या ह्रासमान, और दो के बाद ये वर्धमान है या ह्रासमान। इसको करने का सबसे आसान तरीका होता है, यहां पे आपके पास दो इंटरवल यानी दो अंतराल बन गए। इन दो अंतरालों को मैं इस अंतराल को ए मान लेता हूं और इस अंतराल को बी मान लेता हूं, और इसके लिए मैं एक टेस्ट टेबल बना दूंगा और उसी टेस्ट टेबल से मैं पता कर लूंगा कि इसकी पोजीशन क्या है। टेस्ट टेबल कैसे बनाई जाती है, सबसे पहले उप अंतराल लिखे जाएंगे। कौन-कौन से उप अंतराल हैं, तो दो अंतराल हैं आपके पास, एक ए वाला है माइनस इनफाइनाइट से लेकर के टू तक, टू की तरफ से क्लोज है और इनफाइनाइट की तरफ से खुला होता है। और दूसरा अंतराल है बी, इसमें दो से शुरू होकर के और प्लस इनफाइनाइट तक जाता है। इसके बाद मुझे इन दोनों अंतरालों में एक परीक्षण बिंदु लेना होता है।
और ये परीक्षण बिंदु जो है ये इस अंतराल के बीच की कोई भी वैल्यू होती है। तो भाई माइनस इनफाइनाइट से दो के बीच में, यानी कि दो के पहले कोई भी एक गिनती आप ले लीजिए। तो भाई चलो दो के पहले जीरो आएगा तो मैं यहां पे जीरो ले लेता हूं, और दो के बाद आपको अपनी मर्जी से लेना है, तीन ले लो, चार ले लो, पांच ले लो, दस ले लो, पचास ले लो, ऐसे दो के पहले एक ले लो, जीरो ले लो, माइनस वन ले लो, माइनस टू ले लो, जितनी भी जरूरत हो, जो भी हो वो आप ले लो। जब मुझे परीक्षण बिंदु का मान पता चल जाए तब मुझे इस पे परीक्षण का मान पता करना है, वो भी एफ डैश एक्स का। तो परीक्षण बिंदु पर एफ डैश एक्स का मान क्या निकलेगा, तो एफ डैश एक्स हमारे पास आया है टू एक्स माइनस फोर। तो जब मैं इसमें मान रखूंगा जीरो, तो जब इसमें x की जगह पे जीरो रखोगे तो चेक करो दो गुणे जीरो जीरो हो जाएगा, और जीरो में से चार घटेगा तो माइनस चार। आप चाहो तो यहां पे सॉल्व करके भी दिखा सकते हो कि आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, दो गुणे जीरो माइनस चार बराबर माइनस चार। दूसरा बिंदु हमने लिया है तीन, तो ये हो जाएगा दो गुणे तीन माइनस चार, तो तीन दूनी छह में से चार निकल गया, ये प्लस का दो आ गया। इसके बाद मुझे लेना है एफ डैश एक्स का चिन्ह, कि जब मैंने ये परीक्षण लगाया तो मुझे रिजल्ट क्या मिला। तो भैया ये निगेटिव मिला है तो इसका चिन्ह है निगेटिव, और ये मुझे पॉजिटिव मिला है तो इसका चिन्ह है पॉजिटिव। तो अब मुझे निष्कर्ष लिखना है कि इससे मुझे पता क्या चला। तो क्या पता चला कि यहां पे आपका डिफरेंशिएशन निगेटिव आया है, यानी एफ डैश एक्स जो है ये जीरो से छोटा है, और यहां पे पॉजिटिव आया है, मतलब एफ डैश एक्स जो है वो जीरो से बड़ा है। और आपको पता है कि जब डिफरेंशिएशन जीरो से छोटा होता है तो वो ह्रासमान होता है, और जब डिफरेंशिएशन जीरो से बड़ा होता है। अब मुझे इसका फाइनल रिजल्ट लिखना है तो मैं लिख दूंगा, अतः दिया गया फलन अंतराल कौन सा, इसके लिए है इनफाइनाइट से टू तक, माइनस इनफाइनाइट से टू में क्या आया है, जीरो से छोटा, मतलब निरंतर ह्रासमान तथा अंतराल दूसरा वाला, दूसरा अंतराल है मेरे पास टू से लेकर के इनफाइनाइट में निरंतर वर्धमान है, और यही हमारा आंसर हो गया। तो बहुत आसान सा प्रोसेस होता है। वैसे ज्यादातर किताबों में या ज्यादातर टीचर के द्वारा ये काम आपको अलग-अलग करके बता, मतलब अलग-अलग बिना किए सीधे लिखाने की कोशिश की जाती है, लेकिन मैंने ये टेबल इसलिए बनाने की कोशिश की ताकि आपको जरा सा भी कंफ्यूजन ना होने पाए। कई बार ऐसा पोजीशन हो सकता है कि रिजल्ट में आपको निरंतर वर्धमान या ह्रासमान के इंटरवल जो हैं एक से ज्यादा मिलें, तो जब ज्यादा इंटरवल होंगे तब हम उनको यूनियन लगा करके लिख देंगे। हम ऐसे भी क्वेश्चन अभी देख लेते हैं कि क्या हो सकते हैं। ये आपके सामने एक क्वेश्चन और लिखा हुआ है, मुझे इस फंक्शन को बताना है कि ये किस इंटरवल में निरंतर वर्धमान या निरंतर ह्रासमान है। सबसे पहले आप दिए गए फंक्शन को लिख लीजिए, minus two x cube minus nine x square minus twelve x plus one, और इसकी जो डोमेन है वो रियल नंबर पे है, क्योंकि जितने भी पॉलिनोमियल आएंगे यानी बहुपद आएंगे उन सब की जो डोमेन है वो रियल नंबर होती है। अब इसका डिफरेंशिएशन करो, तो जब डिफरेंशिएशन करेंगे differentiate with respect to x, तो ये बनेगा एफ डैश एक्स बराबर माइनस का तीन दूनी छः एक्स स्क्वायर माइनस का नौ दूनी अट्ठारह एक्स और माइनस का बारह, तथा मुझे इस डिफरेंशिएशन को जीरो के बराबर रखना है, यानी माइनस छः एक्स स्क्वायर माइनस अट्ठारह एक्स और माइनस बारह बराबर जीरो हो जाएगा। इसमें माइनस छः कॉमन ले लो तो एक्स स्क्वायर माइनस तीन सॉरी प्लस तीन एक्स और प्लस दो बराबर जीरो आ जाएगा। ये माइनस छः दूसरी तरफ जाके जीरो हो जाएगा, तो ये बचेगा एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स और प्लस दो बराबर जीरो। इसका गुणनखंड करो तो दो इक्कम दो, दो में एक जोड़ने पर तीन हो जाता है, मतलब इसका गुणनखंड होगा x प्लस वन और x प्लस टू बराबर जीरो। तो जब मान निकालोगे तो x बराबर माइनस वन और दूसरा मान आ जाएगा x बराबर माइनस टू। अब मुझे इन मानों को संख्या रेखा पर प्रदर्शित करना है, तो संख्या रेखा पर इधर माइनस इनफाइनाइट और इधर प्लस इनफाइनाइट होता है। सबसे पहले माइनस टू आएगा और उसके बाद माइनस वन आएगा। तो अब यहां पे देखो तीन इंटरवल बन गए, ये इंटरवल ए हो गया, ये इंटरवल बी हो गया और ये इंटरवल सी हो गया। तीन क्या, चार भी हो सकते हैं, पांच भी हो सकते हैं, वो डिपेंड करेगा कि यक्स के कितने मान हैं। अब मुझे इसकी फिर से वही परीक्षण टेबल निकालनी है, तो उसके लिए सबसे पहले हमें लिखना होता है उप अंतराल। इसके बाद दूसरा मेरे पास मान होता है परीक्षण बिंदु का, कि उसके बीच से मैं कौन सा बिंदु लूंगा। इसके बाद तीसरा मान आता है मेरा कि परीक्षण बिंदु पर एफ डैश एक्स का मान, यानी कि उसको सॉल्व करोगे तो क्या निकलेगा। इसके बाद आता है एफ डैश एक्स का चिन्ह और फिर लास्ट में होता है निष्कर्ष। इतना काम करते ही मुझे पता चल जाती हैं सारी चीजें। तो सबसे पहला मेरा अंतराल है ए। ए अंतराल कहां से है? माइनस इनफाइनाइट से लेकर के माइनस टू तक। दूसरा अंतराल है बी, माइनस टू से लेकर के माइनस वन तक। और तीसरा अंतराल है सी, ये माइनस वन से लेकर के प्लस इनफाइनाइट तक। इसके बाद मुझे इनके बीच में कोई मान लेना है, तो भाई माइनस टू से पहले चलो मैं एक मान माइनस थ्री ले लेता हूं। माइनस वन और माइनस टू के बीच में मैं माइनस वन पॉइंट फाइव ले लेता हूं और माइनस वन के बाद का कोई मान मैं जीरो ले लेता हूं। अब इस इन कंडीशन में मुझे एफ डैश एक्स पता करना है, तो एफ डैश में सबसे पहले एक्स की जगह माइनस तीन डालना है। तो ये आपके सामने वैल्यू लिखी हुई है, इस वैल्यू में मैं यहां पे करके भी साथ साथ दिखाता हूं। तो जब मैं माइनस तीन डालूंगा तो छह के साथ देखो ये आएगा माइनस तीन का स्क्वायर माइनस अट्ठारह और माइनस तीन और माइनस बारह, ये वैल्यू है। अब इसको जब सॉल्व करोगे तो ये माइनस तीन का स्क्वायर प्लस का तीन हो जाएगा और तीन यानी प्लस का तीन का स्क्वायर, सॉरी माइनस तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा और नौ छह चौवन, ये माइनस चौवन और प्लस अट्ठारह तिया चौवन और माइनस बारह, ये कट गया, यानी आपको इसका मान बचा माइनस का बारह। दोबारा में मुझे माइनस का वन पॉइंट फाइव रखना है, तो इसी में माइनस सिक्स और माइनस वन पॉइंट फाइव का स्क्वायर माइनस अट्ठारह माइनस वन पॉइंट फाइव और माइनस बारह, इसको सॉल्व करोगे तो पंद्रह का स्क्वायर होता है दो सौ पच्चीस यानी दो दशमलव पच्चीस। अब छह से गुणा करोगे तो माइनस में छह पंचे तीस का जीरो, तीन छह दूनी बारह, तीन पंद्रह पाँच हासिल लगा एक, छह दूनी बारह और एक तेरह।
दो अंकों पे दशमलव लग गया, माइनस माइनस प्लस, अट्ठारह पंचे नब्बे का जीरो हासिल लगे नौ, अट्ठारह एक कम अट्ठारह और नौ सत्ताईस और माइनस का बारह। सॉल्व करो इसको तो ये माइनस माइनस जुड़ जाएगा, माइनस का पच्चीस दशमलव पाँच और प्लस सत्ताईस, तो भाई सत्ताईस में से जब पच्चीस घटेगा तो दशमलव पाँच और यहाँ पे बच जाएगा छब्बीस, छब्बीस से पच्चीस गया एक, यानी कि ये बचेगा एक दशमलव पाँच। इसके बाद जब मैं इसमें जीरो रखूंगा तो बचेगा आपके पास, अपने आप क्लियर हो गया, माइनस का बारह। अब मैं इनका चिन्ह देखता हूं तो ये ऋणात्मक आया, ये धनात्मक आया और ये ऋणात्मक आया। तो ऋणात्मक होने का मतलब एफ डैश एक्स जो है जीरो से छोटा है, धनात्मक होने का मतलब एफ डैश एक्स जीरो से बड़ा है और फिर ऋणात्मक होने का मतलब एफ डैश एक्स जीरो से छोटा है। और आपको मैं सिखा चुका हूं कि जहां जहां पे जीरो से छोटा होता है वो फलन आपके निरंतर ह्रासमान होते हैं और जहां पे बड़ा होता है वो फलन निरंतर वर्धमान होते हैं। तो मैं यहां पे फाइनल रिजल्ट लिखूंगा, अतः दिया गया फलन एफ एक्स अंतराल वर्धमान सिर्फ एक जगह है बीच वाले पे, minus two comma minus one में वर्धमान और तथा ह्रासमान के लिए दो अंतराल हैं। तो जब एक से ज्यादा अंतराल आते हैं तो उनको यूनियन के साथ लिखा जाता है, माइनस इनफाइनाइट से लेकर के माइनस टू तक, और यूनियन दूसरा अंतराल है मेरे पास जहां पे ह्रासमान आया है वो है माइनस वन से लेकर के इनफाइनाइट तक में ह्रासमान है, और यही आपका आंसर हो गया। इस तरीके का एक क्वेश्चन आपको पांच नंबर में कम से कम देखने को जरूर मिलेगा। तो दो तीन क्वेश्चन आप कर लोगे, बहुत आसानी से आपको पता चल जाएगा। जब कभी फंसाने का काम करते हैं तो त्रिकोणमिति वाले फंक्शन ट्रिगोनोमेट्री के, तो हम एक दो एग्जाम्पल ट्रिगोनोमेट्री के भी कर लेते हैं ताकि उन पर भी फंसने वाला काम खत्म हो जाए। मैं ऐसा एग्जाम्पल लेता हूं जो पिछले साल बोर्ड एग्जाम में पूछा गया था। ये आपके सामने एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, ये क्वेश्चन 2019 की बोर्ड परीक्षा में पूछा गया है। क्वेश्चन है कि उन अंतरालों को ज्ञात करो जिसमें ये त्रिकोणमितीय फलन जिसका डोमेन दिया है जीरो से पाई बाई टू वर्धमान है या ह्रासमान है।
तो सबसे पहला काम, बार बार मैं आपको दोहरा रहा हूं कि सबसे पहले फंक्शन को लिख लिया जाता है। ये मैंने फंक्शन को लिख दिया। इसके बाद आपको इसका डिफरेंशिएशन करना है। डिफरेंशिएशन करना आप लोग जानते हो विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। तो क्या बनेगा, एफ डैश एक्स। जब साइन की पावर चार का डिफरेंशिएशन करोगे तो साइन एक्स को टी मानना पड़ेगा, तो बनेगा टी की पावर चार, तो डिफरेंशिएशन हो जाएगा चार और साइन में क्यूब एक्स। फिर साइन एक्स का डिफरेंशिएशन हो जाएगा कॉस एक्स प्लस इसका डिफरेंशिएशन करो तो ये बनेगा चार कॉस क्यूब एक्स और इनटू कॉस का डिफरेंशिएशन माइनस का sine x is equal to, इसमें कॉमन है चार साइन एक्स और कॉस एक्स, तो बचेगा क्या देखो, साइन स्क्वायर एक्स और माइनस का cos square x is equal to, इसमें से बाहर माइनस ले लो और चार को लिख दो दो इंटू दो साइन एक्स कॉस एक्स, इतना एक साथ कर लो और यहां पे माइनस कॉमन लेने की वजह से ये बन जाएगा cos square x minus sine square x, तो ये बचेगा माइनस दो और ये साइन टू एक्स का फॉर्मूला है और ये कॉस टू एक्स का फॉर्मूला है। अब इनको फिर से मल्टीप्लाई कर दोगे यानी फॉर्मूला लगा दोगे तो ये बन जाएगा माइनस का साइन फोर एक्स, यानी कि हमें इसका जो डिफरेंशिएशन मिला वो माइनस साइन फोर एक्स मिला। अब मुझे ये बताना है कि उन अंतरालों को ज्ञात करो जिसमें ये वर्धमान अथवा ह्रासमान हो, मतलब मुझे दोनों जगहों पे पता करना है, वर्धमान भी पता करना है और ह्रासमान भी पता करना है। तो मैं लिखूंगा यदि एफ एक्स वर्धमान है तब क्या होगा, आपका जो एफ डैश एक्स है वो जीरो से बड़ा होना चाहिए। तो एफ डैश एक्स की जो वैल्यू है मेरे पास वो है माइनस में साइन फोर एक्स बड़ा है जीरो से। ये एक असमिका बन गई और असमिका के बारे में आपको पता है अगर माइनस में हो तो उसको प्लस करने के लिए माइनस वन से गुणा करना पड़ता है और जैसे ही माइनस वन से गुणा करते हैं असमिका का चिन्ह बदल जाता है। तो इसको जब माइनस वन से गुणा करोगे तो ये बन जाएगा मेरे पास साइन फोर एक्स और ये ग्रेटर देन के बजाय लेस देन जीरो बन जाएगा। अब साइन का फंडा है कि साइन का मान जीरो से छोटा, आपको चतुर्थांश याद होंगे कि चतुर्थांश में पहले चतुर्थांश और दूसरे चतुर्थांश में साइन का मान पॉजिटिव रहता है और तीसरे चतुर्थांश और चौथे चतुर्थांश में साइन का मान निगेटिव रहता है। यहां पे साइन जीरो से छोटा है, जीरो से छोटे का मतलब निगेटिव माइनस में है, तो माइनस में पहले और दूसरे में तो हो नहीं सकता, तीसरे और चौथे में ही हो सकता है। और तीसरा और चौथा जो फंक्शन है वो कहां से जाएगा, इस वाली लाइन के नीचे, यानी पाई के बाद और टू पाई से पहले। इसका मतलब यह है कि साइन एक्स जीरो से छोटा जब भी रहेगा तो वो पाई के पहले और टू पाई के बाद में होगा। तो इस बात को मैं लिख सकता हूं कि जो x है वो पाई से छोटा है, सॉरी x नहीं फोर एक्स, फोर एक्स जो है ये पाई से छोटा है, सॉरी पाई से बड़ा है और टू पाई से छोटा है। मुझे केवल x चाहिए क्योंकि मुझे तो अंतराल पता करना है, तो पूरे को चार से भाग कर दो। तो जब चार से भाग करोगे तो ये पाई बटे चार छोटा है x से, और इधर हो जाएगा दो पाई बटे चार, दो से काट दो, दो दूनी चार, तो ये मान हमारे पास निकल के आएगा पाई बाई फोर एक्स से छोटा है और ये छोटा है पाई बटे दो से। अतः एफ एक्स अंतराल पाई बाई फोर से लेकर के पाई बाई टू में वर्धमान है। एक कंडीशन मुझे पता चल गई कि किस अंतराल में यह वर्धमान है। अब दूसरा अंतराल मुझे पता करना है कि कब वो ह्रासमान है। तो यदि एफ एक्स ह्रासमान है तब आपका जो एफ डैश एक्स है ये जीरो से छोटा होगा, मतलब minus sine four x zero से छोटा हो जाएगा। इसको भी माइनस से जब गुणा करो तो चिन्ह बदल जाएगा, यानी जीरो से बड़ा, और जीरो से बड़ा साइन पहले और दूसरे में है, तो इसका मतलब हो गया कि ये जो फोर एक्स है ये आपका जीरो से छोटा होगा और पाई से बड़ा होगा। फोर से डिवाइड कर दो, इसका मतलब ये है कि ये फोर एक्स जो है ये जीरो से बड़ा होगा और पाई से छोटा होगा। एक्स बनाने के लिए इसको चार से भाग करो तो इधर तो जीरो ही रह जाएगा, लेकिन इधर जब चार से भाग करोगे तो ये पाई बटे चार आ जाएगा। तो मैं लिख दूंगा अतः एफ एक्स अंतराल जीरो से पाई बाई फोर में निरंतर ह्रासमान है। वैसे यहां पे मैंने निरंतर नहीं लगाया है, निरंतर लगा लीजिएगा क्योंकि चिन्ह में बराबर नहीं लगा है। ये निरंतर वर्धमान और निरंतर ह्रासमान है, यानी कि इस इंटरवल में आपका जो फलन है वो वर्धमान हो रहा है और इस इंटरवल में वे फलन जो है ह्रासमान हो रहा है। तो ऐसे ट्रिगोनोमेट्री यानी त्रिकोणमिति के क्वेश्चन भी निरंतर वर्धमान और ह्रासमान पर पूछे जा सकते हैं। बस ध्यान इनमें क्या रखना है कि इनका जो फंडा है वो इनके चतुर्थांश के हिसाब से और इनकी डोमेन जो होती है, डोमेन और रेंज कक्षा 11 में आपने पढ़ा है, जहां पे sine cos tan sec cosec के ग्राफ बनाए होंगे। नहीं पढ़ा हो तो आपने कक्षा 12 में भी जब इनवर्स ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन पढ़ रखा है तो उसमें आपने पढ़ा है कि त्रिकोणमिति के कौन से मान की डोमेन और कौन से मान की रेंज क्या होती है। तो आपसे इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए गलत नहीं होंगे। अब आपका काम क्या है कि आपको अपनी बुक के दिए गए प्रश्नों को सॉल्व करना है। अगर बाई चांस कोई समस्या होती है, कोई क्वेश्चन नहीं आपसे हो पाता है, तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ में आप अपना व्हाट्सएप नंबर डाल दीजिएगा ताकि मैं आपके कमेंट का जवाब आपके व्हाट्सएप पर दे सकूं या आपके पूछे गए प्रश्न को मैं आपको बता सकूं। तो वीडियो बहुत लंबी हो रही है, इसलिए इस वीडियो को यहीं समाप्त कर रहा हूं। बहुत जल्दी अगले टॉपिक पर फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार और आप देखते रहिए Mathematics Gyan.